नमस्कार दोस्तों अमेजिंग ट्रैक्टर नौलिज चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त एंड होस्ट नवीन चौधरी दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही जबरदस्त हैरो दिखाने जा रहा हूँ जो की मैसी स्पेशल हैरो है हाला कि ऐसा नहीं है कि आप इसे किसी और ट्रैक्टर पर नहीं चला सकते हैं लेकिन मैसी स्पेशल मैं इसे इसलिए कहूंगा क्योंकि ये लिफ्ट वाली हैरो है और ये हैरो हैड्रॉलिक से उपर उठाने पर टैक्टर आगे से लिफ्ट नहीं करता टैक्टर नहीं उठता इ साथ डिस्क आगे पीछे दोनों तरफ इस हैरो में लगाए गए हैं और खास बात इसकी ये है कि ये फोल्डिंग हैरो है यानि के आप इसे खीचने वाली हैरो की तरह है खोल और बंद भी कर सकते हैं अभी तक आपने देखा होगा जितनी भी हैरो आपने देखी होंगी जो लिफ्ट वाली हैरो है उनको आप फोल्डिंग नहीं कर सकते वो एक निश्चित दूरी पर बंदी हु और बहुत ही सस्ती हैरो है, बहुत ज़्यादा कीमत इसकी नहीं रखी गई है, इसकी कीमत की खुलासा भी मैं आपसे करूँगा, लेकिन सबसे पहले इस हैरो का निरिक्षन कर लेते हैं, इसे देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या खास दिया गया है, तो चलिए शुरू करते ह दोस्तों सबसे पहले हैरो के डिस्क की बात करते हैं इस हैरो में 14 डिस्क लगाए गए है आगे और पीछे दोनों तरफ 7-7 डिस्क दिये गए है और ये डिस्क 2 फिट यानि 24 इंच के डिस्क है आगे भी 24 इंच के 6 डिस्क लगाए गए है इसके बाद बात करते हैं इस हैरो के मस्ट हाइट की मस्ट हाइट यानि वो उचाई जमीन से वो उचाई जहां पर टॉपलिंग का उपरी सिरा जुड़ा होता है ये उचाई इस हैरो में 42 इंच रखी गई है ताकि आप देखिए टॉपलिंग की स्थिति देखिए पीछे की तॉपलिंग की उचाई ज्यादा है और टेक्टर की तरफ जहां टॉपलिंग जुड़ा हुआ है वहां उचाई कम है अगर इस तरह से टॉप लिंग की स्थिती होगी तब आपकी हाइडरॉलिक बहुत ही बढ़िया सैंसिंग करेगी और टेक्टर को लोड नहीं मानने देगी तो इस हैरो में इस बात का भी ध्यान रखा गया है कि टॉप लिंग का पिछला सिरा जो सिरा हैरो में जुड़ा हुआ है वो टेक्टर के सिरे से उचा रहे इसके बाद बात करते हैं जहां पर ये हैरो मूव करती है मूमेंट करती है उस जगे की तो आप इसके इस पार्ट को देखिए, यहाँ पर एक special lock लगाया गया है, इस lock को जब आप tractor लेके जाएंगे, काम करने के बाद हैरो को उपर उठा कर तब इस lock को लगा दीजिए, तो हैरो इधर उधर move नहीं करेगी, और जब आप खेत में इस हैरो से काम करना चाहेंगे, तो इस lock को निकाल दीजिए, औ इसको यहाँ पर लगाने की सुविधा दी गई है, अब जब आप इस हैरो से काम करेंगे, तो यह हैरो, यह जो डिस्क लगाई गई है, यहाँ पर इस पर यह move करेगी, इधर उधर घूमेंगी, जब आप mode protector घूमाएंगे, तो यह उसके साथ move करेगी, इसकी खास बात यह ह कि इसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं आती है, यह बहुत बढ़िया तरीके से इसमें बुश लगाए गए हैं, और इसमें सालो साल यह चलते हैं, और प्ले यहाँ पर नहीं आती है, इसके इलावा इस हैरो में एक और खास बात दी गई है, कि यहाँ पर आप इसको एड़ज तो देखते हैं कि ये कैसे काम करती है तो चलिए सबसे पहले हम कर लेते हैं टेक्टर को स्टार्ट ये हमने टेक्टर को स्टार्ट कर लिया और इसके बाद हम हाइडरॉलिक लीवर को उपर की तरफ करते हैं जिससे की हैरो थोड़ा ऊपर की तरफ लिफ्ट कर जाए ये हैरो लिफ्ट कर गई है इसके बाद हम इस लॉक को खोल कर हैरो को पीछे की तरफ जो इसके डिस्क है हमें जितनी गहराई लेनी है उसके हिसाब से इसको खोल लेते हैं तो ये देखिए यहाँ पर इसमें होल दिये हुए हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे ये हम इसको लगा लेते हैं पाँच होल के बाद ये पाँच होल के बाद हम इसको यहाँ पर यहाँ पर लगा लेते हैं ये हैरो हमारी देख लीजिए, अब इस तरह से ये खुल गई है, और इसके बाद हम हैटरलिक को नीचे करेंगे और टेक्टर को स्टार्ट कर लेंगे, दोस्तों एक और खास बात मैं इस हैरो के बारे में बताना चाहूंगा कि इस हैरो में बुश नहीं दिये गए हैं, दोनों डिसको में बेरिंग लगाए गए हैं, डबल बेरिंग यहां पर दोनों तरफ आगे और पीछे दोनों तरफ यहां पर बेरिंग लगाए गए हैं, और वहाँ पर ये आपको सिर्फ 35,000 रुपए की कीमत में मिल जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं और इसको चला कर देखते हैं कि ये कैसा काम करती है दोस्तो टेक्टर को हम ने 1530 अर्पियम सेट कर लिया है टेक्टर की और साथ ही साथ आपको हैरो काम भी दिखाएंगे कि ये हैरो किस तरह से काम कर रही है कर दोस्तो अगर के बीटू आपको है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास वाली बैल आइकन को जरूर दबाते है रह्म्यवाद